नमस्कार, मैं हूं नीरज मेहरा और आप देख रहे हैं A1TV का A1 special. A1 special में आज करेंगे खास मुलाकात वैद्य हंसराज चौधरी से। हंसराज चौधरी आसींद के Bhilwara के आसींद कस्बे में श्री नवग्रह आश्रम के संस्थापक है और अब तक करीब ढाई लाख कैंसर जैसे असाध्य रोगियों का इलाज कर चुके हैं। कैंसर रोगियों का निःशुल्क इलाज करते हैं और कैंसर समेत कई ऐसी बीमारियां हैं जिनका भी निःशुल्क इलाज करते हैं और इनकी देश और दुनिया में अलग पहचान बन चुकी है। हालांकि आश्रम को संचालित हुए ज़्यादा वर्ष नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी 2014 के बाद से अब तक लगातार लगभग चार साढ़े चार हजार कैंसर रोगी हर महीने इनके आश्रम में आते हैं। कैंसर रोगियों को निःशुल्क इलाज देना, उन्हें ठीक करना और उनकी पूरी सेवा सुरक्षा करना, इनकी पूरी जो टीम है वो इस कार्य में जुटी हुई है। मानवता का काम देखते हुए कैंसर रोगियों के प्रति इनकी और अन्य रोगियों के प्रति इनकी जो सेवा भावनाओं को देखते हुए भारत सरकार ने भी आयुष्मान में इनको सदस्य नियुक्त किया है। आज इन्हीं से बात करेंगे हंसराज चौधरी साहब जी से। चौधरी जी, सबसे पहले तो A1TV में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
और जिस तरह की भावना के साथ आप कैंसर जैसे असाध्य रोगियों की सेवा कर रहे हैं, वाकई में महान कार्य है, क्योंकि कैंसर जैसे रोग का नाम सुनते ही लोगों की रूह कांप जाती है, लोग भयभीत हो जाते हैं और माना भी जाता है कि जिसको कैंसर हो गया उसको भगवान बचाने वाला भगवान ही होता है। कहीं पर दवा काम करती है, कहीं पर दुआएं काम करती है। और जिस तरह की आपके बारे में जो जानकारी मिली है कि आपके यहाँ पर कैसा भी कैंसर का रोग आ जाए, चार महीना, आठ महीना और बारह महीने का आप कोई कोर्स कराते हैं और उस कोर्स करने के बाद यदि रोगी विश्वास रखे और आपके द्वारा बताए गए जो है सावधानियां बरते तो ठीक हो सकता है। आखिरकार क्योंकि आप कृषि अधिकारी रहे हैं, कृषि अधिकारी से आयुर्वेदाचार्य और फिर ये आश्रम आपने खोला है, आखिरकार किस तरह से इस सेवाभावी कार्य से जुड़ने का आपने ठाना, क्यों इस तरफ आए, क्या इसके पीछे सोच रही चौधरी साहब?
नमस्कार। हाँ, देखिए नीरज जी, मूल बात तो ये कि मनुष्य का ये धर्म होता है कि अगर वो सामर्थ्यवान है तो उसे ज्ञान से, शरीर से और मुद्रा से, तीनों ही तरीके से व्यक्ति को दूसरे रोग, जिसके पास वो चीज नहीं है, ज्ञानी अज्ञानी है तो उसको ज्ञान दे, मुद्रा का भाव है तो उसे मुद्रा दे, और अगर स्वास्थ्य का भाव है तो उसे स्वास्थ्य दे। चूंकि मैं किसान का लड़का हूँ, कृषि विज्ञान का विषय का विद्यार्थी रहा और कृषि विभाग में लगातार 25 वर्ष तक सेवाएं देने के बाद में केदारनाथ त्रासदी जब हुई तो उससे मैं, मेरी भगवान की ये कृपा थी या मुझे सीधा सीधा संदेश था कि वहाँ मैं सोलह तारीख को जब हम केदारनाथ त्रासदी से बचते बचाते सत्रह अट्ठारह दिन बाद जब वापस मैं वहाँ उनकी वादियों में हम घूम रहे थे, भूखे प्यासे बहुत परेशान, तो वहाँ एक व्यक्ति, एक वृद्ध सन्यासी द्वारा ये कहा जाना कि अब तक का हिसाब आपका बराबर हो गया, अब आप क्या करोगे? तो मेरे मुंह से निकलता कि मैं मेवाड़ का रहने वाला हूँ और आप कहोगे वो करूँगा। जब वो कहते हैं कि आपके मेवाड़ क्षेत्र में एक दमा बेल होती है, एक अस्थमा का एक पौधा होता है, आप एक काम करना, जाके एक पौधा वहाँ से लेके आना और दमा रोगी आपके क्षेत्र में बहुत है तो उनको ये देना। मेरा शुरू से आध्यात्म में रुझान था। मैंने नौ ही ग्रह, बारह ही राशि और सत्ताईस नक्षत्रों के पेड़ भी लगाए। और ये पेड़ जब लग रहे थे और ये दमाबेल जब मैं लेके आया तो मैंने नेट पे चीजें सर्च की तो मुझे पता चला कि अरे यार ये तो बहुत अच्छा काम है, ये तो सब औषधीय पौधे हैं, ये मुझे लगाने चाहिए। और जब मुझे लगाने चाहिए, क्योंकि मेरे पास जमीन है, मेरे पास पानी है और मैं आर्थिक रूप से भी संपन्न हूं, तो मुझे क्यों नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको मूलतः मेरे अंतर मन की भावना बताना चाहता हूँ नीरज जी के मैंने जब रोगियों की सेवा करना शुरू किया तो उसके बाद में मेरा जो आत्मबल, मेरा जो आनंद द्विगुणित हो गया, समाज में मेरी प्रतिष्ठा बढ़ी, मेरे मन ने मुझे कहा कि हाँ हंसराज ये काम तेरे लिए ठीक है। ऐसा करते करते मैंने शुरू, शुरुआत में दमा के रोगियों का इलाज शुरू किया, दमा के रूप में आश्रम प्रसिद्ध हो गया। फिर शुगर के रोगी, यानी कि जिसको आप हम डायबिटीज सामान्य भाषा में जो बात करते हैं, डायबिटीज के रोगियों को जब मधुनाशिनी और इसके पत्ते देने लगे या इसकी औषधि देने लगे तो उनमें सुधार आया, तो धीरे धीरे ये शुगर का के रूप में आश्रम प्रसिद्ध हो गया। और परमात्मा की एक बहुत बड़ी कृपा थी कि ऐसा ही पढ़ते पढ़ते मुझे एक दिन अचानक कैंसर पे मुझे ख्याल आया। और कैंसर को जब मैंने ये चीज पढ़ी कि कैंसर बाहर के किसी कारण से नहीं होता है, मैं आपको दावे के साथ कहता हूं, दुनिया के सभी ऑन्कोलॉजिस्ट के साथ में मेरी मीटिंग्स वगैरह होती रहती है। आज आपकी कृपा से भारत का 11% कैंसर रोगी श्री नवग्रह आश्रम पे आ रहा है और मुझे दर्शन दे रहा है या उनकी सेवा का मुझे अवसर मिल रहा है। कुल साढ़े चौदह लाख कैंसर पेशेंट इस हिंदुस्तान में प्रति वर्ष रजिस्टर्ड हो रहे हैं। और जब हमने इसका इलाज शुरू किया कैंसर का, तो उस समय चार साढ़े चार लाख कैंसर पेशेंट रजिस्टर्ड हो रहे थे। तो जब मुझे ये मालूम चला, चूंकि मैं साइंस एग्रीकल्चर का व्यक्ति हूं, देखो साहब कैंसर का किसी भी बीमारी का बाहर से कारण होना चाहिए। आपको सुनने में बड़ा अजीब लगेगा कि अगर मैं चाहूं तो आपको एचआईवी कर सकता हूं, मैं आपको चाहूं तो आपको हेपेटाइटिस भी कर सकता हूं, मैं आप अगर चाहूं तो मैं आपको डेंगू कर सकता हूं, मैं चाहूं तो स्वाइन फ्लू कर सकता हूं, मैं चाहूं तो टीबी की बीमारी आपको दे सकता हूं, परंतु दुनिया का कोई भी व्यक्ति अगर चाहे तो आपको कैंसर नहीं कर सकता है। अब जब इतनी सरलता से मुझे समझ में आ गया कि कैंसर का बाहरी कोई कारण नहीं है, सच्ची बात यह है कि आपके शरीर की 90% सकारात्मक कोशिकाएं जब कमजोर होना शुरू होती है तो 10% जो नकारात्मक कोशिकाएं हैं उनकी एक आरबीसी दो डब्ल्यूबीसी को पकड़ती है और एक लिम्फ नोड बनता है और उसी दिन आपके शरीर में रक्त कैंसर की शुरुआत हो जाती है।
लेकिन चौधरी साहब, लोगों का कहना है कि आयुर्वेद में इसका इलाज नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर लोग एलोपैथिक तरफ भागते हैं, कीमोथेरेपी कराते हैं, सेक कराते हैं, बाकी सब चीज़ कराते हैं, और ऐसा मानने, ऐसा लोगों की भ्रांति है कि आयुर्वेद में जब बहुत ज़्यादा केस बिगड़ जाता है तब उसका इलाज नहीं है, शुरुआती दौर में चले जाए तो कुछ महीनों के लिए आराम हो सकता है, ऐसा लोगों की भ्रांतियाँ है। आपको लगता है आपके पास किस तरह के केसेज आते हैं, क्योंकि आपके पास भी लोग पूरी जब डॉक्टरों से सब चारों तरफ से निराश होने के बाद ही मरीज आपके पास पहुंचता है, आपको लगता है कौन से स्टेज में आयुर्वेद में इलाज संभव है? क्या पहले स्टेज में, दूसरे स्टेज में, या फिर क्योंकि लोगों का कहना कि तीसरी स्टेज में तो इलाज होता ही नहीं है, फिर उनको कहते हैं कि इस आप इनकी सेवा करिए, डॉक्टर भी कह देते हैं ये बात।
नहीं, ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल गलत धारणा धारणा है, मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। सच्ची बात यह है, देखो इसको मैं बहुत सरल तरीके से समझा सकता हूं कि एक आरबीसी एक दो डब्ल्यूबीसी को पकड़ेगी, किसमें होगा ये एक्शन? खून में होगा, रक्त में होगा। रक्त के बाद में मांस, मांस यानी कि किडनी का कैंसर, लीवर का कैंसर, ब्रेन ट्यूमर, लंग्स का कैंसर, इंटेस्टाइन का, रेक्टम का ये, और तीसरा अस्थि में, हड्डी में जाएगा। शरीर में मुख्य तो तीन ही अवयव है। अब इसमें रक्त का जो कैंसर है वो आयुर्वेद की दृष्टि से प्रथम श्रेणी का है, मांस में जो है वो दूसरी श्रेणी का है, और हड्डी में जो है वो तीसरी श्रेणी का है। आज के साढ़े चार हजार वर्ष पूर्व महर्षि चरक, महर्षि सुश्रुत, महर्षि वाग्भट, महर्षि डेलन, इन्होंने अथर्ववेद से जो ऋचाएं उठाई वही तो आयुर्वेद है। अथर्ववेद का उपवेद आयुर्वेद। उस समय भी अर्बुद करकरा कहा गया था इसे, तो यानी कि साढ़े चार हजार वर्ष पहले भी कैंसर था। कैंसर कोई नया एलोपैथी की वजह से पैदा हुआ, मैं ये आरोप नहीं लगा रहा हूं, परंतु उस समय भी वहां उन ग्रंथों में यह वर्णन था कि ये ये पौधे जो हैं, जैसे श्याम तुलसी, उसको अर्बुदनाशिनी कहा गया। जैसे आपके सदा सुहागिन है जो विंका रोजिया है, बेसिकली ये जो विनक्रिस्टीन जो दिया जाता है आपके कीमो में जो एलोपैथी द्वारा, वो विंका रोजिया के अंदर होता है, सदा सुहागिन जिसे कहा जाता है, सदा बाहर कहा जाता है, ये इसके अंदर होता है। जो करक्यूमिन है जो एलोपैथी आपको ट्रीटमेंट में दे रही है, वो कॉमर्स, वो कॉमर्शियल फॉर्म में दे रही है, वो केमिकल फॉर्म में दे रही है, जबकि हमारी जो गांठ हल्दी है उस गांठ हल्दी के अंदर करक्यूमिन है और दुगनी मात्रा में है। तो साहब सच्ची बात तो ये कि अज्ञान के अभाव में यदि कोई व्यक्ति के पास, मैं सीधा शब्दों में ये समझा दूं कि अगर किसी गाड़ी के सामने प्रकाश नहीं है, लाइटें नहीं है, और वो गाड़ी अगर कुएं में जाके गिरती है तो इसमें दोष कुएं का नहीं है, इसमें मैं उस गाड़ी का दोष मानता हूं। यही मैं सब लोगों को, आपके बहुत अच्छा चैनल है A1TV जो चैनल है आपका, इसके माध्यम से गांव, ग्रामीण, शहर और देहात जितने लोग हैं उनको मैं ये कहना चाहता हूं, आपने ये बीड़ा उठाया, बहुत अच्छा बीड़ा उठाया, मैं तो स्वागत करता हूं आपका आगे होके कि आपने अगर इस तरीके की चर्चाएं प्रारंभ की है तो मैं निश्चित रूप से कहता हूं कि बिना कीमो करवाए, बिना रेडिएशन करवाए, बिना सर्जरी करवाए अगर कोई रोगी श्री नवग्रह आश्रम पर आता है तो स्वतंत्र प्रतिशत उनकी सक्सेस रेट है। ये बात मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं आपको। और अगर कीमो करवा लिया, सर्जरी भी करवा ली,
मैं यही यही सवाल पूछना चाह रहा था, क्योंकि लोगों को ये लगता है कि कीमो के बाद या सर्जरी के बाद में आयुर्वेद में इलाज नहीं हो सकता और यही कारण है कि जब वहाँ जाता है तो आदमी वो मरीज को लगता है कि अब शायद संभव नहीं है। ये भी भ्रांति बनी हुई है कि जब एक बार एलोपैथी का इलाज ले लेता है, उसका ऑपरेशन हो जाता है या कीमोथेरेपी हो जाती है, तो फिर वो आयुर्वेद में इलाज उसका हो जाता है।
साहब, अंग्रेजी का एक शब्द है रिकंस्ट्रक्शन, रिसाइकलिंग, रिप्रोसेस। मैं आपको इसको बिल्कुल बहुत सरल तरीके से समझा सकता हूं कि समय ज्यादा लगेगा, शरीर में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी खत्म हुई कीमो की वजह से। मैं बहुत सामान्य भाषा में अगर यूं कहूंगा, आप बिल्ली को अगर दूध की रखवाली देंगे तो क्या बिल्ली दूध की रखवाली करेगी? नहीं करेगी। तो कीमो जो होता है पूरी बॉडी में एक फ्लड आता है, एक बाढ़ आता है सभी कोशिकाओं को। परंतु अगर आयुर्वेद के माध्यम से हम उसे श्याम तुलसी देते हैं, हम उसे नीम गिलोय देते हैं, हम उसे हल्दी देते हैं, हम उसे गोमूत्र देते हैं, तो ये औषधियां, पीपल के पत्ते देते हैं, ये औषधियां जब हम रोगी को देते हैं तो आधा समय, यानी कि आधी औषधि तो उसके शरीर के पुनर्निर्माण, रोग प्रतिरोधक क्षमता का पुनर्निर्माण, और फिर हाँ ये मैं जरूर कहता हूं कि अगर खून का कैंसर है तो चार जगह महीने की जगह आठ महीने लगेंगे, अगर मांस का कैंसर है तो आठ महीने की जगह सोलह महीने लगेंगे, और अगर हड्डी का कैंसर है तो एक वर्ष की जगह दो वर्ष लगेंगे, परंतु रोगी ठीक होता है।
बिल्कुल, ये हंसराज चौधरी जी जिनका कहना था कि भले ही रोगी को किसी भी स्टेज पर आयुर्वेद का इलाज के लिए लाया जाए, उसका इलाज संभव है, समय जरूर लगेगा। चौधरी जी, क्या आपको लगता है कीमो के बाद, थेरेपी के बाद भी यदि मरीज की हालत बिगड़ जाती है तो क्या उस स्टेज में भी कैंसर का इलाज आपके आश्रम में संभव है?
बिल्कुल ऐसा साहब, एलोपैथी द्वारा दो तरह के कीमो दिए जाते हैं, आईवी द्वारा, एक ओरल टैबलेट द्वारा। दोनों ही स्थितियों में रोगी के बाल उड़ने लग जाते हैं, वोमिटिंग, उल्टियां जैसा, वमन जैसा होता है, लूज मोशन होता है। परंतु इस स्थिति में भी रोगी का इलाज आयुर्वेदिक पद्धति द्वारा संभव है, क्योंकि हम उसको तीन स्तर पर चिकित्सा देते हैं। एक तो उसको, उसकी जो भूख है उसको जठराग्नि है उसको प्रदीप्त करते हैं, उसको बढ़ाते हैं। दूसरा उसको औषधियों की मात्रा कुछ बढ़ा के, यानी कि ताकि उसका शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जा सके, वो औषधियां दी जाती है। और तीसरी जो सबसे मुख्य बात है, उस रोगी का आत्मविश्वास जो कीमो से टूट चुका होता है उसको हम कैंसर क्लास के माध्यम से, एक आपको सुन के बड़ा आश्चर्य होगा कि दुनिया में किसी भी चिकित्सालय में अब तक मेरे जो मेरा अल्प ज्ञान है उसके माध्यम से मैं कह सकता हूं कि दुनिया के किसी भी चिकित्सालय में अब तक क्लास जैसा आपने कुछ नहीं सुना होगा, परंतु ढाई घंटे तक कैंसर रोगियों को कैंसर क्यों होता है, कैंसर कैसे होता है, कैंसर ठीक कैसे होता है, कैंसर की कौन-कौन सी औषधियां क्यों ली जाती है, ये सब बताया जाता है।
चौधरी जी, और किन किन बीमारियों का इलाज आपके आश्रम में होता है, किस तरह के रोगी आते हैं, किन रोगियों का इलाज, किन असाध्य बीमारियों का इलाज आप निःशुल्क करते हैं?
हमारे आयुर्वेद के ग्रंथों में ऐसा वर्णन है साहब, एक तो मिर्गी, एक पागलपन, एक लकवा और एक हिस्टीरिया और एक कैंसर। ये जो पाँच बीमार व्याधियाँ हैं, ये प्रारब्ध जनित व्याधियाँ हैं, यानी कि प्रारब्ध के पूर्व जन्म के या इस जन्म के कर्म फल के कारण। हालाँकि मैं तो आज के पर्यावरण को भी कर्म फल ही मानता हूँ, आज के गलत आहार विहार को भी कर्म फल ही मानता हूँ, और आज जितना केमिकल अटैक हो रहा, जितना केमिकल मतलब इस दुनिया में जो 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 प्रोसेस हाउस हैं या ईट भट्टे हैं या जितने भी इंडस्ट्रीज हैं, वो सब भी कर्म फल में आ रहे हैं। तो कर्म फल से उत्पन्न रोग का रोगी ठीक होने पर आयुर्वेद में ऐसा लिखा है, महर्षि चरक कहते हैं कि हम उसका धन्यवाद लेने के भागीदार भी नहीं है। तो मिर्गी, पागलपन, हिस्टीरिया, लकवा और कैंसर किट, जो कि बहुत सबसे महँगी मेडिसिन है, तेरह सौ अस्सी रुपए का एक किट आता है, ये सब हम बिल्कुल निःशुल्क देते हैं। पाँच वर्ष तक के जो बच्चे हैं वो तो भगवान का रूप है।
मैंने सुना आप जो आर्मी के लोग हैं, सैन्यकर्मी है, भले वो किसी का भी हो, वायु सेना हो, थल सेना हो, जल सेना हो, सभी के लिए भी निःशुल्क इलाज की व्यवस्था आप लोगों ने आश्रम में की है।
साहब, ये सेना के लोगों के लिए निःशुल्क कहना, मैं थोड़ा अपने आप को शर्म महसूस करता हूँ। उनको क्या निःशुल्क देंगे, उनको कौन क्या देगा साहब? उनको देना मेरा धर्म है, मेरा फर्ज है, मेरा कर्तव्य है। क्योंकि मैं सीधा सीधा ये कहता हूँ मेरे आश्रम पे कैंसर की क्लास में कि साढ़े माइनस सैंतालीस डिग्री पे अगर वो एस एल आर लेके खड़ा है तो आप अपने घर पे गर्म बिस्तर में सुरक्षित हैं, और जिस दिन उसने एस एल आर फेंक दी उस दिन आप ना सुरक्षित है ना आपका परिवार है। तो उनको मैं छोटी मोटी जो पाँच छह हजार की औषधि एक माह में अगर मैं दे दूँ तो इसमें नवग्रह आश्रम कोई ऐसा नहीं करता, ये मेरा कर्तव्य है।
चौधरी जी, डायबिटीज को लेकर लोगों में बड़ा सस्पेक्ट है, कुछ कहते हैं पैतृक आती है, संस्था पुरखों से आती है, और सबसे ज़्यादा मरीज भी डायबिटीज और मोटापे के हैं। कई आश्रम चल रहे हैं, कई दुनिया भर के टीवी चैनल्स में ऐड चल रहे हैं, दुनिया भर की ठगी भी चल रही है आयुर्वेद की दवाइयों के नाम पे। क्या लगता है आपके आश्रम में भी इस तरह के रोगी आते हैं, और क्या आपको लगता है कि इसकी भी कोई औषधि है जिसके माध्यम से आप तुरंत मरीजों को राहत देने का काम करते हो, या आश्रम में ही कोई औषधियाँ उगाई जाती है, या आप औषधियाँ बाहर से आयातित करते हैं?
नीरज जी, बहुत अच्छा प्रश्न आपका, और A1TV को मैं इस प्रश्न के लिए धन्यवाद देता हूं कि आपने एक बहुत मौजू प्रश्न, एक बहुत सटीक प्रश्न उठाया। सच्ची बात यह है कि जो मधुमेह जो रोग है, यानी कि डायबिटीज जो रोग है, ये कुछ लोग तो स्वयं इसके निर्माता हैं, जिनको जेनेटिक नहीं है, जिनकी माता जी को नहीं है, पिताजी को नहीं है, परंतु लगातार तनाव की वजह से, लगातार ये जंक फूड खाने की वजह से, लगातार देर रात्रि तक जगने की वजह से, अपने सामर्थ्य से ज्यादा शारीरिक श्रम करने की वजह से, इन कारणों से भी आपका डायबिटीज आपके शरीर में होता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, ये टाइप वन और टाइप टू दो तरह का मतलब डायबिटीज पाया जाता है। और कुछ को पुरखों से, यानी कि माता पिता को अगर उस तरीके की समस्या है तो उनको जो इंसुलिन जो बनने का जो क्रम है वो कम हो जाता है। मूल, मैं आपको मूल बात बताऊं, एक मधुनाशिनी एक ऐसा पौधा है जिसको गुड़मार भी कहा जाता है, ये वापस इंसुलिन रीमेकिंग का काम करता है। ये हमारे आश्रम में उगाई जाती है। ये हम जो हमारे यहाँ से शुगर का जो पाउडर हम देते हैं, खाना खाने के 45 मिनट पहले एक चम्मच मात्र लेना होता है। और अगर 5-6 महीने तक रोगी नियमित आहार विहार रखे और परहेज पूरा रखे, नवग्रह आश्रम का एक सिद्धांत है नीरज जी, 33 पर अगर आपको 100 नंबर का प्रश्न पत्र हल करना है तो 33 नंबर आप अगर आस्था से औषधि लेते हैं तो स्वतः ही मिलते हैं। 33 नंबर आप परहेज रखते हैं तो स्वतः ही मिलते हैं, और 33 नंबर आप अगर औषधि लेते हैं तो स्वतः ही मिलते हैं। यानी कि 99 नंबर आप स्वयं गोल्ड मेडलिस्ट बन रहे हैं। हमारे नवग्रह आश्रम का जो रोल है वो तो 1% में हंसराज है या 1% में नवग्रह आश्रम।
हंसराज जी, कितने औषधीय पौधे आश्रम में लगे हुए हैं और कितनी बड़ी चुनौती है, क्योंकि उन पौधों का रख रखाव से लेकर उनको दवा के रूप में बनाना, वितरित करना एक बड़ा चैलेंज है। बहुत बड़ी बात है, क्योंकि निःशुल्क आज की तारीख में लोग पानी पिलाकर राजी नहीं है, आप दवा दे रहे हैं, और वो भी उन बीमारियों का, गंभीर बीमारियों का जिनका इलाज लोग कहते हैं नाम से ही आधे लोग तो भगवान को प्यारे हो जाते हैं, और उस स्थिति में आप इस तरह का बहुत अच्छा अभियान चला रहे हैं, ये अपने आप में बड़ा अजूबा है।
हाँ देखिए साहब, सही बात तो ये कि पौधा पहले दिमाग में लगाना चाहिए, उसके बाद में जमीन पे लगाना चाहिए। ये एक एग्रीकल्चर का बेसिक मोटो मेरा एक ऐसा सोचना है। तो मैंने जो 411 प्रकार के औषधि पौधे आज की तारीख में श्री नवग्रह आश्रम पर है, और मेरी जान, क्योंकि मैं नेशनल मेडिसिनल प्लांट बोर्ड का भी रिसोर्स पर्सन हूँ, और तो मैं मूलतः आपको बहुत खुला खुला कह दूं, स्पष्ट कह दूं कि अगर व्यक्ति का इरादा अटल हो, व्यक्ति अगर, मैं श्रीलंका से पौधे लेके आया हूं, मैं अफगानिस्तान से पौधे लेके आया हूं, मैं पाक अधिकृत कश्मीर से पौधे लेके आया हूं, ऑस्ट्रेलिया के मेरे कुछ मित्र हैं डॉक्टर कैली वगैरह जो वहाँ एनजीओ के रूप में काम कर रहे हैं, मैं वहाँ से कुछ प्लांट्स लेके आया हूँ, कुछ बीज लेके आया हूँ, यहाँ से मैं पौधे बाहर भेजता हूँ। और मैं आपको सबसे खुशी की बात बताऊँ, मैं 8000 पौधे प्रतिवर्ष, नवग्रह आश्रम पे तो 411 प्रकार के मोती खिले हुए हैं, वहां तो आनंद गजब आनंद है, परंतु मैं चाहता हूं ये आनंद पूरे विश्व में हो, और मैं 8000 औषधीय पौधे प्रति वर्ष निःशुल्क वितरण करता हूं और लोगों को कहता हूं आप मेरे आश्रम से और कुछ लेके जाए ना जाए, पौधा जरूर लेके जाए।
समय अभाव के चलते आपको रुकना पड़ेगा, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप कोई अपील करना चाहें आश्रम की तरफ से, किसी तरह की कोई बात अपनी कहना चाहें लोगों से कि वो इस तरह की बीमारियों से घबराए नहीं, डरे नहीं, हमारे पास पहुंचे, उनका इलाज संभव है।
मैं सभी लोगों को पुनः A1TV के माध्यम से करबद्ध निवेदन करता हूं कि आप लोग किसी बीमारी से घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपके पास कुछ भी नहीं है, श्री नवग्रह आश्रम तक पधार के आप आके मात्र आपके मुंह से इतना कह देना भर पर्याप्त है कि मैं रोगी हूं और मैं गरीब हूं। आपके कितना भी खर्चा लगेगा, 1 लाख रुपए की भी औषधि लगेगी तो हंसराज चौधरी आपको देगा। आप आइए, इस गंगा में हाथ धोइए, हाथ बटाइए। आयुष्मान भव मेरी जो पुस्तक है, उस पुस्तक में मैंने ये सब चीजें खोल के कही है, लिखी है। आप लोग एक बार श्री नवग्रह आश्रम जरूर आइए, मैं, मुझे बहुत खुशी होगी। और मैं पुनः A1TV की पूरी टीम को, नीरज जी को और इस पूरे परिक्षेत्र में जितने लोग कार्यरत हैं उन सबके उज्जवल स्वास्थ्य की कामना करता हूं। प्रणाम, नमस्कार।
बिल्कुल, ये थे खास मुलाकात में हंसराज चौधरी जी, नवग्रह आश्रम के संस्थापक, जिन्होंने साफ कहना था कि कोई भी रोगी हिंदुस्तान के किसी भी कोने में हो, यदि वो वाकई में पीड़ित है और गरीब भी है जो पैसा भी नहीं खर्च कर सकता है, और यदि एक बार आश्रम आता है तो उसका इलाज वो निःशुल्क करते हैं। हालांकि कुछ बीमारियां तय है जिनका पहले से ही इलाज निःशुल्क किया जाता है। सैन्य कर्मी भले ही थल सेना हो, जल सेना हो, किसी भी सैन्य जो कर्मी हैं और अधिकारी हैं, उन सबके परिजनों का भी इलाज आश्रम में निःशुल्क किया जाता है। तो ये थे हंसराज चौधरी जी, जिन्होंने बहुत सारी जानकारी दी। अब तक ढाई लाख कैंसर मरीजों का इलाज इनके आश्रम में हो चुका है। खास मुलाकात में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए ताज़ा तरीन खबरों के लिए A1TV।